नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी। तो आज के इस वीडियो में हम हमारे देश के या फिर दुनिया के जो भी आपके प्रमुख संगठन हैं, वर्तमान में उनके प्रमुख कौन हैं, उन सभी के नामों के बारे में हम लोग जानेंगे। तो इस महीने यानी कि नवंबर में आपको चाहे कोई भी एग्जाम देना हो, उसके लिए यह आपके सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक में से एक होगा। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इसकी जो पीडीएफ फाइल होगी वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi या फिर KV GuruJi डॉट इन के ऊपर मिल जाएगी, तो वहां से आप इसके पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमारे देश में जो 11 महारत्न कंपनियां हो गई हैं, उनके इस समय प्रमुख कौन हैं, उनके बारे में हम लोग जानेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं कोल इंडिया लिमिटेड से। ध्यान रखिएगा, कोल इंडिया लिमिटेड की बात करें तो प्रमोद अग्रवाल इस समय इसके अध्यक्ष हैं। फिर बात करते हैं oil and natural gas limited की, यानी कि ओएनजीसी की। तो ध्यान रखिएगा, सुभाष कुमार ओएनजीसी के इस समय प्रमुख हैं। फिर बात करते हैं भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड की, यानी कि भेल की। तो नलिन सिंघल ये आपके भेल के इस समय हैं अध्यक्ष। आगे बात करेंगे gas authority of India limited, जिसे अब हम लोग गेल इंडिया के नाम से जानते हैं। तो इसके जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है मनोज जैन। अगली कंपनी है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, यानी कि आईओसीएल। तो ध्यान रखिएगा, श्रीकांत माधव वैद्य इस समय आईओसीएल के चेयरपर्सन हैं। फिर बात करते हैं स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की। तो ये तो ऑलरेडी 4 से 5 एग्जाम में पूछा जा चुका है। ध्यान रखिएगा, सोमा मंडल आपके स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की नई प्रमुख यहां पर बनी है इसी साल के शुरुआत में। फिर बात करेंगे एनटीपीसी लिमिटेड की। तो ध्यान रखिएगा, एनटीपीसी लिमिटेड के इस समय प्रमुख हैं, नाम उनका है गुरदीप सिंह। आगे बात करेंगे भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। तो इसके जो नए अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है अरुण कुमार सिंह। क्या नाम है? अरुण कुमार सिंह, और उन्होंने के पद्माकर का स्थान लिया है। फिर बात करते हैं हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की। ध्यान रखिएगा, मुकेश कुमार सुराना इसके नए अध्यक्ष बने हैं। आगे बात करते हैं पावर ग्रिड कॉरपोरेशन लिमिटेड की। तो ध्यान रखिएगा, के श्रीकांत आपके पावर ग्रिड कॉरपोरेशन लिमिटेड के अध्यक्ष हैं। और जैसा कि आप सभी को पता होगा कि अब हमारे देश में जो महारत्न कंपनियां हैं उनकी संख्या हो चुकी है 11। तो 11वें नंबर की जो कंपनी है इसका नाम है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन, और रविंदर सिंह ढिल्लन इसके इस समय है अध्यक्ष। तो ये जो आपकी 11 महारत्न कंपनियां हैं इनके नाम, अध्यक्ष कौन है, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। वीडियो में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने Unacademy की लाइव क्लास मेरी ज्वाइन नहीं की है तो आप लोग फ्री में इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। चाहे आपको आने वाले समय में जीडी का एग्जाम देना हो, ग्रुप डी का एग्जाम देना हो, या फिर एनटीपीसी सीबीटी 2 का एग्जाम देना हो, सारे एग्जाम के लिए यहाँ पर बेस्ट जीके का मटेरियल मेरे द्वारा दिया जाता है।
बिल्कुल फ्री क्लास होती है, नीचे आपको मेरी प्रोफाइल का लिंक मिलेगा, बस उसके ऊपर आप लोग क्लिक करिए और Unacademy के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। Unacademy की बात करें तो यहाँ पर आपको बहुत सारे फ्री क्लासेस तो मिलते ही हैं। इसके अलावा अगर आप किसी भी एग्जाम की एक सिस्टमेटिक वे में तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy का आप लोग प्लस Subscription परचेज कर सकते हैं। देख सकते हैं कि प्लस में आपको सारे हमारे भारत के बेस्ट एजुकेटर मिलेंगे और इनकी मदद से आप अपनी तैयारी को और ज़्यादा बेहतर यहाँ पर कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, दिवाली का ऑफर भी इस समय चल रहा है, तो अगर आपको Unacademy का कोई भी Subscription लेना हो, चाहे वह एसएससी का हो, यूपीएससी का हो, बैंक का हो या फिर रेलवे का हो, आप इस नंबर के ऊपर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और किसी भी Subscription के ऊपर यहाँ पर 25 से 30% तक का डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि अब आपके Unacademy के ऊपर एक बहुत ही शानदार फीचर भी ऐड हो चुका है, यानी कि अगर आप प्लस के मेंबर हैं और लाइव क्लास के दौरान आपको कोई डाउट होता है और डायरेक्टली आप टीचर से बात करना चाहते हैं तो उसके लिए रेज हैंड का फीचर आ चुका है। इसे आप लोग इनेबल करके क्लास के दौरान ही टीचर से बात कर सकते हैं। अब आइए बात करते हैं हमारे देश के जो भी प्रमुख संगठन हैं। देखिए, भारत के 48वें नंबर के इस समय जो मुख्य न्यायाधीश हैं, क्या नाम है इनका, ध्यान रखिएगा इसी साल बने हैं और नाम इनका है एन बी रमना। क्या नाम है? एन बी रमना। और ये हमारे भारत के 48वें नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं, तो इनका नाम आपको याद रखना है। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की। ध्यान रखिएगा, बात हो रही है यहाँ पर राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की, तो इसके जो हमारे अध्यक्ष इस साल बने हैं उनका नाम है हर्ष चौहान। ये देख सकते हैं जो हर्ष चौहान है ये आपके national commission for schedule caste के इस समय बन चुके हैं अध्यक्ष। फिर बात करते हैं, सॉरी जी, ये शेड्यूल ट्राइब होता है एनसीएसटी। फिर हमारा है एनसीएससी यानी कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, जिसे आप लोग national commission for schedule caste कहते हैं, और इसके जो हमारे नए अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है विजय संपला। तो ये दोनों नाम भी ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं, चाहे सीएचएसएल हो या फिर सीबीटी वन हो, दोनों के नाम आपको याद रखने हैं। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की। तो देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं राष्ट्रीय मानवाधिकार के जो इस समय अध्यक्ष हैं उनका नाम है अरुण कुमार मिश्रा। क्या नाम है? अरुण कुमार मिश्रा इनका नाम है। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की। तो क्या नाम है इनका, ध्यान रखिएगा भगवान लाल साहनी, ये हमारे राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के इस समय अध्यक्ष हैं। अच्छा, अभी जो हमारे यहाँ पर राष्ट्रीय माइनॉरिटी आयोग है, यानी कि जो अल्पसंख्यक आयोग है, उसके हमारे एक अध्यक्ष बने हैं। तो चलिए आप नीचे जरा कमेंट में बता दीजिएगा कि अल्पसंख्यक आयोग के नए अध्यक्ष हमारे कौन बने हैं। फिर बात करते हैं नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की। तो पहले तो आपको यही ध्यान रखना है कि ये हमारा एक संवैधानिक पद है। संविधान के अनुच्छेद 148 में इसका प्रावधान है और इस समय हमारे जो गिरीश चंद्र मुर्मू साहब हैं, ये आपके नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के पद पर हैं और भारत के ये चौदहवें नंबर के कैग हैं। फिर बात करते हैं पच्चीसवें महालेखा नियंत्रक की, यानी कि कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट की। तो ध्यान रखिएगा, दीपक दास इस समय हमारे पच्चीसवें नंबर के महालेखा नियंत्रक हैं, तो इनके बारे में भी आपको याद रखना है। आगे बात करते हैं हमारे देश के जो महान्यायवादी हैं, यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की। ये भी आपका एक संवैधानिक पद होता है। ये भारत सरकार के वकील होते हैं और इनके बारे में प्रावधान आपको अनुच्छेद 76 में देखने को मिलेगा। तो ध्यान रखिएगा, इस समय जो हमारे महान्यायवादी हैं, नाम इनका है के के वेणुगोपाल। क्या नाम है? के के वेणुगोपाल। अच्छा, महान्यायवादी जो होते हैं ना, इन्हीं की सहायता के लिए एक होते हैं सॉलिसिटर जनरल। कौन होता है? एक होते हैं सॉलिसिटर जनरल। तो ध्यान रखिएगा, सॉलिसिटर जनरल कौन है? तो ये है तुषार मेहता। अक्सर आपको जो भी सरकार के मुकदमे होते हैं उनमें इन्हीं को देखने को मिलता होगा। तो ध्यान रखिएगा, महान्यायवादी के के वेणुगोपाल और सॉलिसिटर जनरल है तुषार मेहता। फिर बात करते हैं मुख्य चुनाव आयुक्त की, यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की। तो ध्यान रखिएगा, इस पद पर है सुशील चंद्रा। क्या नाम है? सुशील चंद्र इस समय हमारे देश के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। फिर बात करते हैं मुख्य सूचना आयुक्त की, यानी कि चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर की। ध्यान रखिएगा, यशवर्धन कुमार सिन्हा। क्या नाम है? यशवर्धन कुमार सिन्हा इस समय हमारे मुख्य सूचना आयुक्त हैं। आगे बात करते हैं इसरो के प्रमुख की। तो इसरो के अगर हम प्रमुख की बात करें तो इस पद पर है के सिवन साहब। कौन है? के सिवन हमारे इसरो के प्रमुख हैं। फिर बात करते हैं डीआरडीओ के अध्यक्ष की। डीआरडीओ के अध्यक्ष की बात करें तो इस पद पर हमारे हैं इस समय जी सतीश रेड्डी। ये दोनों याद रखिएगा, के सिवन इसरो के प्रमुख हैं और डीआरडीओ के जो अध्यक्ष हैं इनका नाम है जी सतीश रेड्डी। फिर बात करते हैं नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के अध्यक्ष की। ध्यान रखिएगा, जो नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा है इसके अध्यक्ष हैं परेश रावल। कौन है? अभिनेता परेश रावल। ये दिल्ली के नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के इस समय अध्यक्ष हैं। फिर बात करते हैं प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की। ध्यान रखिएगा, जो प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया है इसके एक बार फिर से अध्यक्ष बन गए हैं। नाम इनका है अवीक सरकार। तो ये पिछले साल बने थे और एक बार फिर से 2021 में ये आपके अध्यक्ष बन गए हैं पीटीआई के।
आगे बात करते हैं असोचैम की, यानी कि associated chambers of commerce and industry of India. तो असोचैम की बात करें, इसके जो हमारे प्रमुख हैं इनका नाम है विनीत अग्रवाल। क्या नाम है? विनीत अग्रवाल इनका नाम है। फिर बात करते हैं फिक्की की, यानी कि federation of Indian chambers of commerce and industry. तो फिक्की की बात करें तो इसके जो हमारे प्रमुख हैं इनका नाम है उदय शंकर। तो देख सकते हैं विनीत अग्रवाल हैं असोचैम के और फिक्की के हैं उदय शंकर। फिर बात करते हैं ट्राई की, यानी कि telecom regulatory authority of India. तो ट्राई के प्रमुख की बात करें तो इस पद पर है पीडी वाघेला। कौन है? पीडी वाघेला आपके ट्राई के प्रमुख हैं। फिर बात करेंगे यूपीएससी के चेयरमैन की। ध्यान रखिएगा यूपीएससी के इस समय चेयरमैन हैं, नाम इनका है प्रदीप कुमार जोशी। तो यूपीएससी भी हमारी एक संवैधानिक संस्था है। अनुच्छेद 315 से लेकर के इसके प्रावधान आपको देखने को मिलेंगे। तो ध्यान रखिएगा ट्राई के प्रमुख हैं पीडी वाघेला और यूपीएससी के हैं प्रदीप कुमार जोशी। फिर बात करते हैं हमारे वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष की। ध्यान रखिएगा जयपुर सॉरी राजस्थान का जो कोटा है वहां से ये सांसद हैं, ओम बिरला इनका नाम है। अच्छा, राज्यसभा के सभापति तो हमारे उपराष्ट्रपति ही होते हैं, यानी कि एम बी नायडू साहब इस समय सभापति हैं राज्यसभा के, लेकिन एक आपके उपसभापति भी होते हैं। तो इनके बारे में आपको ध्यान रखना है कि इस समय उपसभापति हैं, नाम इनका है हरिवंश नारायण सिंह। क्या नाम है? हरिवंश नारायण सिंह इनका नाम है। फिर बात करते हैं पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की। ध्यान रखिएगा जो पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं इनका नाम है जनरल बिपिन रावत। क्या नाम है? जनरल बिपिन रावत। और ये हमारे पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं। बीसीसीआई के अध्यक्ष की बात करें तो आप सभी को पता होगा सौरभ गांगुली हमारे बीसीसीआई के इस समय अध्यक्ष हैं, उनतालीसवें नंबर के। और महासचिव का नाम तो आपको जरूर याद रखना है, जो कि हमारे देश के बहुत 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 बड़े खिलाड़ी हैं, नाम उनका है जय शाह। पता ही होगा आपको, हाँ, हमारे मोटा भाई के ये बेटे हैं, यानी कि अमित शाह गृह मंत्री के बेटे हैं, बढ़िया खिलाड़ी रहे थे अपने समय पर, तो इस समय ये महासचिव हैं बीसीसीआई के। फिर बात करते हैं बीएसएफ की, यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की। तो ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। इस पद पर है पंकज कुमार सिंह। क्या नाम है? पंकज कुमार सिंह इस समय प्रमुख हैं। और इनके जो पिताजी थे प्रकाश सिंह, वो भी आपके बीएसएफ के अध्यक्ष महानिदेशक रह चुके हैं। तो बाप बेटे की जोड़ी यहाँ पर बीएसएफ के प्रमुख बनी है, ये आपको ध्यान रखना है। आईटीबीपी की बात करें, यानी कि इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस की बात करें, तो इसके भी हमारे नए महानिदेशक बन गए हैं, नाम इनका है संजय अरोरा साहब। आप सभी को पता होगा कि एस एस देसवाल इसके महानिदेशक हुआ करते थे और अब उनके स्थान पर संजय अरोरा इसके नए महानिदेशक बने हैं।
फिर बात करते हैं सीआरपीएफ की, यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की। ध्यान रखिएगा जो हमारे इस समय कुलदीप सिंह साहब हैं, कौन? कुलदीप सिंह साहब, वो आपके महानिदेशक हैं सीआरपीएफ की। असम राइफल की बात करें तो हमारे यहाँ का सबसे पुराना पैरामिलिट्री ये फोर्स है और ये एकमात्र मिलिट्री फोर्स है जिसका हेडक्वार्टर आपको शिलोंग में देखने को मिलता है। इसके भी हमारे इस साल महा, नए महानिदेशक बने हैं, नाम उनका है पी चंद्रन नायर। क्या नाम है? पी चंद्रन नायर। तो इनके बारे में भी आप लोग याद रखेंगे। आगे बात करते हैं हॉकी इंडिया के जो इस समय अध्यक्ष हैं, तो ध्यान रखिएगा इनका नाम अभी सीजीएल में पूछा गया था, तो नाम इनका है ज्ञानेंद्रो निंगोबाम। क्या नाम है? ज्ञानेंद्रो निंगोबाम, और ये हमारे हॉकी इंडिया के अध्यक्ष हैं। फिर बात करते हैं सीआईएसएफ की, यानी कि केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की, और इसके जो हमारे प्रमुख हैं इनका नाम है सुधीर कुमार सक्सेना। क्या नाम है? सुधीर कुमार सक्सेना हमारे सीआईएसएफ के प्रमुख हैं। आगे बात करेंगे राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड की, तो देखिए ध्यान रखिएगा राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के जो हमारे महानिदेशक थे उनका नाम था वाईसी मोदी, लेकिन हुआ क्या, ये आपके हो गए थे सेवानिवृत्त, तो जाहिर सी बात है पद खाली हो गया था। तो जो हमारे सीआरपीएफ के महानिदेशक थे यानी कि कुलदीप सिंह, उन्हीं को इसका, सॉरी जी यहाँ पर एक चीज़ मैंने गलत बता दिया है, देखिए ध्यान दीजिए, ये आपका राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड है यानी कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड है। मैंने आपको एनआईए के बारे में बता दिया। तो राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के जो महानिदेशक बने हैं इनका नाम है एम ए गणपति। क्या नाम है? एम ए गणपति। तो ये नाम आपको याद रखना है। फिर बात करते हैं भारतीय विमानन प्राधिकरण की, यानी कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की। तो ध्यान रखिएगा संजीव कुमार आपके एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के इस समय प्रमुख हैं। चलिए मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के जो हमारे प्रमुख थे यानी कि जो इसके अध्यक्ष थे सुखवीर सिंह संधू, वो आपके एक राज्य के प्रमुख सचिव बन गए हैं। तो बताइएगा आप लोग कमेंट में कि किस राज्य के ये सचिव बने जिसके कारण ये पद हो गया था खाली। अगला प्रश्न है कि भारतीय, सॉरी प्रश्न नहीं, अगला हमारा संस्थान है भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी कि national highway authority of India. ध्यान रखिएगा इसके जो हमारे प्रमुख हैं इनका नाम है अरमाने गिरिधर। क्या नाम है? अरमाने गिरिधर इनका नाम है। फिर बात करते हैं UIDAI के नए सीईओ की। तो ध्यान रखिएगा इसके जो नए सीईओ हैं उनका नाम है सौरभ गर्ग, अभी इसी साल बने हैं, तो इनके बारे में आपको बताना है। फिर बात करते हैं रा प्रमुख यानी कि रिसर्च एंड एनालिसिस विंग जो हमारे यहाँ पर, उसके प्रमुख कौन है? तो ये इस समय है सामंत गोयल। कौन है? सामंत गोयल इस समय हमारे रा के प्रमुख हैं। फिर बात करते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड की। तो ध्यान रखिएगा इंडियन कोस्ट गार्ड के हमारे जो हेड हैं इनका नाम है के नटराजन। क्या नाम है? के नटराजन। ये हमारे इंडियन कोस्ट गार्ड के इस समय हेड हैं।
फिर बात करते हैं नैसकॉम की, तो ध्यान रखिएगा नैसकॉम की पहली महिला अध्यक्ष बनी है, नाम इनका है रेखा एम मेनन। क्या नाम है? रेखा एम मेनन। फिर बात करेंगे आईबी की, तो आईबी के जो हमारे प्रमुख हैं इनका नाम है अरविंद कुमार, और यहाँ पर अरविंद कुमार को आप लोग देख भी सकते हैं। फिर बात करेंगे आरबीआई के गवर्नर की, तो ध्यान रखिएगा अभी इनको एक बार फिर से तीन सालों का कार्यकाल विस्तार मिल चुका है और नाम इनका है शक्तिकांत दास। क्या नाम है? शक्तिकांत दास। एसबीआई के प्रमुख की बात करें तो एसबीआई के जो हमारे अध्यक्ष हैं उनका नाम है दिनेश कुमार खारा। प्रमुख का मतलब यहाँ पर अध्यक्ष की बात हो रही है, तो ध्यान रखिएगा एसबीआई के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है दिनेश कुमार खारा। फिर बात करेंगे वायुसेना के प्रमुख की, तो ये नाम आपको जरूर ध्यान रखना है क्योंकि अभी हमारे जो एयर मार्शल विवेक राम चौधरी हैं ये आपके वायुसेना के नए प्रमुख बने हैं। आगे बात करेंगे बार्क के निदेशक की, यानी कि जो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर है इसके निदेशक कौन हैं, तो ध्यान रखिएगा इसके जो निदेशक हैं उनका नाम है अजीत कुमार मोहंती। क्या नाम है? अजीत कुमार मोहंती इस समय बार्क के निदेशक हैं। आगे हम बात करेंगे रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और सीईओ की, तो ध्यान रखिएगा जो रेलवे बोर्ड है इसके अध्यक्ष हैं सुनीत शर्मा। क्या नाम है इनका? सुनीत शर्मा, और ये हमारे रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और सीईओ हैं। फिर बात करते हैं प्रसार भारती की, तो ध्यान रखिएगा प्रसार भारती के जो सीईओ हैं इनका नाम है शशि एम वेम्पति। क्या नाम है? शशि एम वेम्पति। आगे बात करेंगे सशस्त्र सुरक्षा बल के प्रमुख की, तो ध्यान रखिएगा एसएसबी की यहाँ पर बात हो रही है और इसके जो प्रमुख हैं उनका नाम है कुमार राजेश चंद्र। प्रमुख का मतलब है कि इसके महानिदेशक, तो महानिदेशक हैं कुमार राजेश चंद्र। फिर बात करते हैं कि भारत के मुख्य सतर्कता आयुक्त कौन है, यानी कि चीफ विजिलेंस कमिश्नर कौन है, तो इस पर अभी इसी साल नियुक्ति हुई है। नाम इनका है सुरेश एन पटेल। क्या नाम है? सुरेश एन पटेल इस समय हमारे मुख्य सतर्कता आयुक्त हैं। आगे बात करेंगे फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन की। ध्यान रखिएगा ये बहुत पूछा जाता है और जो हमारा वित्त आयोग है वो भी एक संवैधानिक संस्थान है। अनुच्छेद 280 में इसके गठन का प्रावधान है, राष्ट्रपति इसका गठन करते हैं। पंद्रहवां जो वित्त आयोग है इसके अध्यक्ष आप लोग ध्यान रखिएगा, इसके अध्यक्ष एन के सिंह। कौन है? एन के सिंह। अच्छा, अभी पीसीएस के एग्जाम में इसके पहले अध्यक्ष का नाम पूछा गया था, तो चलिए नीचे कमेंट में बताइएगा कि इसके पहले अध्यक्ष कौन थे। फिर बात करेंगे सेवंथ पे कमीशन की, तो ध्यान रखिएगा जो सेवंथ पे कमीशन है इसके हमारे जो प्रमुख हैं अशोक कुमार माथुर उनका नाम है। फिर बात करेंगे मुख्य आर्थिक सलाहकार की, तो ध्यान रखिएगा मुख्य आर्थिक सलाहकार हुआ करते थे हमारे के वी सुब्रमण्यम। KV GuruJi नहीं है ये, के वी सुब्रमण्यम है। तो ये हुआ करते थे, तीन साल का इनका कार्यकाल पूरा हुआ और अब इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। तो ध्यान रखिएगा ये हमारे हुआ करते थे, नए का अपॉइंटमेंट अभी नहीं हुआ है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ।
फिर बात करेंगे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की, यानी कि जो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं, और इस पद पर है अजीत डोभाल। क्या नाम है? अजीत डोभाल हमारे इस समय राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं। फिर बात करते हैं महिला आयोग के अध्यक्ष की, तो ये तो पता होगा रेखा शर्मा हमारे महिला आयोग के इस समय अध्यक्ष हैं। क्या नाम है? रेखा शर्मा। राष्ट्रीय जांच एजेंसी की बात करें, ये मैंने ऊपर जो आपको बताया था एनआईए, तो ध्यान रखिएगा सीआरपीएफ के जो महानिदेशक हैं हमारे कुलदीप सिंह, इनको यहाँ पर एडिशनल चार्ज मिला हुआ है राष्ट्रीय जांच एजेंसी के प्रमुख का। आगे बात करते हैं सेबी की, तो ध्यान रखिएगा securities and exchange board of India इसका पूरा नाम है, और इसके जो इस समय प्रमुख हैं उनका नाम है अजय त्यागी। आगे बात करते हैं सिडबी की, यानी कि small industry development bank of India की, तो शिवा एस रमन, क्या नाम है? शिवा एस रमन इसके इसी साल बने हैं प्रमुख। आगे बात करते हैं नौसेना के प्रमुख की, तो ध्यान रखिएगा हमारे नौसेना के इस समय प्रमुख हैं, नाम इनका है करमवीर सिंह। क्या नाम है? करमवीर सिंह हमारे नेवी के इस समय हेड हैं। थल सेना यानी कि आपके आर्मी के हेड की बात करें तो ये है मको, मनोज मुकुंद नरवणे साहब। कौन है? मनोज मुकुंद नरवणे साहब इस समय हमारे थल सेना के प्रमुख हैं। फिर बात करते हैं सीबीआई की, यानी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की, तो ध्यान रखिएगा सीबीआई के प्रमुख हैं सुबोध जायसवाल। क्या नाम है? सुबोध जायसवाल हमारे सीबीआई के इस समय प्रमुख हैं। फिर बात करते हैं Indian railway protection force services की, तो ध्यान रखिएगा आईआरपीएफएस के जो इस समय हमारे महानिदेशक हैं, नाम इनका है अरुण कुमार। किसके हैं? रेलवे वाले ये प्रमुख हैं, तो ध्यान रखिएगा इनके बारे में भी। फिर बात करते हैं पहले लोकपाल कौन है, तो हमारे देश के जो पहले लोकपाल हैं इनका नाम है पिनाकी चंद्र घोष। कई सारे एग्जाम में ऑलरेडी इनका नाम आ चुका है, तो संभवतः ये तो आपको अब रट भी गया होगा। आगे बात करते हैं सीबीडीटी के अध्यक्ष की, यानी कि जो central board of direct taxes है, इसके भी इसी साल नए अध्यक्ष बने हैं, नाम इनका है जेबी मोहपात्रा। क्या नाम है? जेबी मोहपात्रा हमारे सीबीडीटी के अध्यक्ष हैं। आगे बात करेंगे एनजीटी की, यानी कि नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल की, तो ध्यान रखिएगा इसके जो हमारे अध्यक्ष हैं इनका नाम है आदर्श कुमार गोयल। क्या नाम है? आदर्श कुमार गोयल हमारे एनजीटी के अध्यक्ष हैं। फिर बात करते हैं सीपीसीबी की, यानी कि सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की, तो सीपीसीबी की बात करें तो शिवदास मीणा इसके प्रमुख हैं। कौन है? शिवदास मीणा हमारे सीपीसीबी के अध्यक्ष हैं। आगे बात करते हैं नाबार्ड की। नाबार्ड की अगर हम लोग बात करें तो इसके जो हमारे प्रमुख हैं इनका नाम है गोविंद राजुलू चिंतला। कौन है? गोविंद राजुलू चिंतला इस समय हमारे नाबार्ड के प्रमुख हैं। आईसीएमआर यानी कि Indian council of medical research की बात करें तो बलराम भार्गव इस समय इसके महानिदेशक हैं। कौन है? बलराम भार्गव हमारे आईसीएमआर के महानिदेशक हैं।
आगे बात करेंगे film and television institute of India की, तो ध्यान रखिएगा ये आपके पुणे में स्थित है और इसके जो प्रमुख हैं उनका नाम है शेखर कपूर। तो आपने इनका प्रधानमंत्री वाला शो जरूर देखा होगा एबीपी न्यूज़ पर, नहीं देखा है तो आप लोग देख सकते हैं। आज़ाद भारत की बहुत सारी चीज़ें आपको जानने को मिलेंगी। तो एफ टी I I के जो अध्यक्ष हैं इनका नाम है शेखर कपूर। आरबीआई के इस साल जो हमारे चौथे नंबर के उप गवर्नर बने हैं इनका नाम है टी बी शंकर। क्या नाम है? टी बी शंकर हमारे आरबीआई के चौथे उप गवर्नर बने हैं। फिर बात करेंगे हम लोग इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की, तो ध्यान रखिएगा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक जो है इसके नए एमडी और सीईओ बने हैं। नाम इनका है जे वेंकट रमू। क्या नाम है? जे वेंकट रमू। यूनेस्को में भारत के जो अस्थायी प्रतिनिधि हैं इनका नाम है विशाल बी शर्मा। क्या नाम है? विशाल बी शर्मा। आगे बात करेंगे ऊर्जा दक्षता सेवा लिमिटेड के जो प्रबंध निदेशक बने हैं ये बिल्कुल अभी आपके बने हैं नए नए। इससे पहले रजत सूद हुआ करते थे और अब उनके स्थान पर Arun Kumar Mishra energy efficiency limited जो है उसके बन गए हैं नए एमडी। तो ये नाम आपको ध्यान रखना है। भारतीय बैंकिंग संघ के नए अध्यक्ष की बात करते हैं तो ये आपके राज किरण राय हुआ करते थे, हालांकि अब ये चेंज हो गए हैं और इनके स्थान पर आ चुके हैं ए के गोयल। कौन आ चुका है? ए के गोयल, जो कि हमारे यूको बैंक के अध्यक्ष हैं। तो ध्यान रखिएगा भारतीय बैंक संघ के जो नए अध्यक्ष हैं उनका नाम है ए के गोयल। बाकी अगर हम अपने कुछ सचिव की बात करें तो जैसे कि कैबिनेट सचिव की बात करते हैं तो इस पद पर इस समय राजीव गौबा हैं। उसी प्रकार से लोकपाल सचिव की बात करें तो हमारे बृज कुमार अग्रवाल इस समय लोकपाल के सचिव हैं। राजस्व सचिव काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो ध्यान रखिएगा तरुण बजाज साहब हमारे राजस्व सचिव हैं। फाइनेंस सेक्रेटरी की बात करें तो टीवी सोमनाथन साहब इस समय हमारे वित्त सचिव हैं। उसी प्रकार से विदेश सचिव की बात करें तो विदेश सचिव हैं हर्षवर्धन श्रृंगला साहब और गृह सचिव की बात करें तो इस पद पर है अजय कुमार भल्ला। तो इस वीडियो में हम लोग यहीं पर चीज़ों को डिस्कस करेंगे। बाकी जो आपकी पीडीएफ है, पीडीएफ के अंदर आपको अंतर्राष्ट्रीय संगठन के जो प्रमुख हैं उनके नाम भी देखने को मिल जाएंगे। तो वीडियो को समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।